क्या आपको बिल्कुल भी अंग्रेजी नहीं आती है और आप शुरुआत से इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। देखिए, बहुत से ऐसे इंग्लिश के words होते हैं जो बहुत बेसिक होते हैं, लेकिन हमें उनका मीनिंग नहीं पता होता। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे बेसिक इंग्लिश के words बताऊंगी जो आपको इंग्लिश सीखने में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के बगल में एक बेल बटन होता है, उसे प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंच जाए। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। In, I N, in, in यानी में। अब एग्जाम्पल के लिए हम कह सकते हैं कि प्रिया कमरे में है, यानी Priya is in the room. On, O N, on, on यानी पर। एग्जाम्पल के लिए पुस्तक मेज पर है, यानी the book is on the table. Our, O U R, our, our यानी हमारा या हमारी। तो एग्जाम्पल के लिए यह हमारी कार है, दिस इज आर कार, या ये हमारा घर है, this is our house. I, I यानी मैं। एग्जाम्पल के लिए मैं खेल रहा हूँ, I am playing. Am, A M, am, am यानी हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं खेल रहा हूँ, I am playing. तो यहाँ पे जो हूँ है इसका मतलब एम है। We, W E, we, we यानी हम। एग्जाम्पल के लिए हम खेल रहे हैं, यानी we are playing. You, Y O U, you यानी तुम या आप। तो एग्जाम्पल के लिए तुम खेल रहे हो या आप खेल रहे हो, तो दोनों के लिए आएगा you are playing. They, T H E Y, they, they यानी वे। एग्जाम्पल के लिए वे जा रहे हैं, they are going. He, H E, he, he यानी वह। तो ही यूज होता है किसी मेल के लिए यानी किसी पुरुष के लिए। तो एग्जाम्पल के लिए वह जा रहा है, he is going. She, S H E, she, she यानी वह। तो she use होता है किसी फीमेल के लिए यानी किसी स्त्री के लिए। तो एग्जाम्पल के लिए वह जा रही है, she is going. Them, T H E M, them, them यानी उन्हें। तो एग्जाम्पल के लिए यह किताब उन्हें दे दो, give this book to them. This, T H I S, this, this यानी यह। तो एग्जाम्पल के लिए यह एक मेज है, this is a table.
That, T H A T, that, that यानी वह। तो एग्जाम्पल के लिए वह एक आम है, that is a mango. These, T H E S E, these, these यानी इन या ये। तो एग्जाम्पल के लिए इन दिनों यानी these days. और दूसरा एग्जाम्पल है ये किताबें हैं, these are books. Those, T H O S E, those, those यानी उन या वे। तो एग्जाम्पल के लिए उन दिनों यानी those days. और दूसरा एग्जाम्पल है वे किताबें हैं, those are books. From, F R O M, from, from यानी से। एग्जाम्पल के लिए मैं भारत से हूँ, I am from India. Must, M U S T, must, must यानी ज़रूर। तो एग्जाम्पल के लिए तुम्हें यह काम ज़रूर करना चाहिए, you must do this work. Was, W A S, was, was यानी था या थी। तो एग्जाम्पल के लिए वह एक अच्छा लड़का था, he was a nice boy. और या फिर वह एक अच्छी लड़की थी, तो she was a nice girl. Were, W E R E, were, were यानी थे। तो एग्जाम्पल के लिए वे अच्छे लोग थे, they were nice people. Is, I S, is, is यानी है। तो एग्जाम्पल के लिए प्रिया खेल रही है, Priya is playing. Are, A R E, are, are यानी रहे हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हम जा रहे हैं, we are going. Us, U S, us, us यानी हमें। तो एग्जाम्पल के लिए यह हमें दे दो, give it to us. Have, H A V E, have, have यानी है। तो एग्जाम्पल के लिए मेरे पास एक कार है, I have a car. All, A double L, all, all यानी सब। एग्जाम्पल के लिए सब ठीक है, ऑल इज वेल। और, ओ आर, और, और यानी या। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे हम हिंदी में कहते हैं चाय या कॉफी, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे टी और coffee. By, B Y, by, by यानी द्वारा। तो जैसे हम हिंदी में बोलते हैं मेरे द्वारा, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे by me.
Till, T I double L, till, till यानी तक। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं आखिर तक, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं till the end. With, W I T H, with, with यानी साथ। तो जैसे हम हिंदी में बोलते हैं मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे I am with you. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी के साथ वीडियो को शेयर करो जिससे कि बाकी लोग भी बेसिक से इंग्लिश बोलना सीख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.